दोस्तों, गवर्नमेंट की तरफ से अब एक नया पोर्टल लॉन्च कर दिया गया है, जिसके द्वारा इजीली आप अपने जन्म प्रमाण पत्र यानी कि Birth certificate आप अपने मोबाइल फ़ोन से ही आवेदन दे सकते हैं। साथ ही यहाँ पर जो कि आपको आवेदन देने के बाद इजीली आप अपना Birth certificate को मोबाइल फ़ोन से ही डाउनलोड कर सकते हैं। इसके लिए यहाँ पर आपको कहीं भी आने जाने की ज़रूरत नहीं है, आप अपने मोबाइल फ़ोन से ही Birth certificate के लिए आवेदन दे सकते हैं और दस रुपया यहाँ पर जो कि पेमेंट पे करके ईजिली यहाँ पर आप अपना जन्म प्रमाण पत्र को डाउनलोड भी कर सकते हैं। तो आइए आज की इस video में हम लोग डिटेल्स में देखेंगे कि कैसे हम लोग का Birth certificate कैसे अप्लाई होगा। साथ ही यहाँ पर जो कि ये जो पोर्टल होगा जो कि एक साल से लेके सत्तर बरिस की उम्र तक का आपको यहाँ पर जो कि Birth certificate बनाने के लिए यहाँ पर पोर्टल पर ऑप्शन दिया गया है। तो ईजिली यहाँ पर जो कि किसी भी उम्र का व्यक्ति के लिए आप Birth certificate apply कर सकते हैं। तो आज की इस video में हम लोग डिटेल्स में देखते हैं कि Birth certificate के लिए कैसे फॉर्म को फिलअप करेंगे सही तरीके से, जिससे कि हम लोग का जो कि जन्म प्रमाण पत्र ईजिली यहाँ पर बनकर ईजिली मोबाइल फ़ोन से ही डाउनलोड कर सकते हैं। तो आइए आज की इस video में हम लोग डिटेल्स में देख लेते हैं। लेकिन इससे पहले आपसे एक रिक्वेस्ट करूँगा कि चैनल पर नए होंगे तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और video को लाइक करिएगा। आइए शुरू करते हैं और देख लेते हैं। जन्म प्रमाण पत्र बनाने के लिए सबसे पहले तो आपको इस पेज पर आना होगा, जिसका लिंक मैं video के डिस्क्रिप्शन में दे दिया हूं, जिस पर क्लिक करके आप डायरेक्टली इस पेज पर आ जाएंगे, या फिर आपको अपने मोबाइल या पीसी के ब्राउजर में आ जाना है और यहाँ पर आने के बाद आपको सर्च करना है D C dot C R S O R G I dot G O V dot in. जैसे ही सर्च करिएगा तो आप इस पेज पर आ जाएंगे, जिसमें कि अगर आपको यहाँ पर नीचे में आपका स्टेट दिखाया जा रहा है तभी यहाँ पर आप जन्म प्रमाण पत्र के लिए ऑनलाइन आवेदन दे सकते हैं। तो इनमें से आपको अपना स्टेट जो कि दिखाया जा रहा है यहाँ से आपको स्टेट देख लेना है। उसके बाद यहाँ पर जो कि अप्लाई करने के लिए सबसे पहले लॉगिन का ऑप्शन दिखाया जा रहा है, इस पर आपको क्लिक करना है और जनरल पब्लिक का ऑप्शन दिखाया जा रहा है, इस पर आपको क्लिक करना है। तो यहाँ पर देख पा रहे सबसे पहले आपको यहाँ पर फॉर्म सबमिट करने के लिए सबसे पहले आपको रजिस्ट्रेशन कंप्लीट करना पड़ेगा। इसके लिए आपको साइन अप का ऑप्शन दिखाया जा रहा है, इस पर आपको क्लिक करना है और यहाँ से आपको अपना first name, middle name, last name और उसके बाद यहाँ से आपको अपना जेंडर जो कि सेलेक्ट करना है, मेल फीमेल, और यहाँ से आपको अपना डेट ऑफ बर्थ यहाँ से टाइप कर देना है। और जनरल डिटेल्स फिलअप करने के बाद नेक्स्ट पर आपको क्लिक करना है। सेकेंड स्टेप में आपको अपना एड्रेस यहाँ से फिलअप करना है। फर्स्ट में यहाँ से आपको अपना स्टेट सेलेक्ट करना है, उसके बाद यहाँ से डिस्ट्रिक्ट आपको यहाँ से सेलेक्ट कर लेना है। इसके आगे यहाँ पर आपसे सब डिस्ट्रिक्ट आपसे पूछा जा रहा है तो यहाँ से आपको अपना सब डिस्ट्रिक्ट सेलेक्ट कर लेना है। साथ ही नीचे में यहाँ पर अगर आप विलेज से बिलोंग करते होंगे तो यहाँ से विलेज सेलेक्ट करेंगे और टाउन से होंगे तो आपको टाउन यहाँ से सेलेक्ट करेंगे। उसके बाद यहाँ से आपके डिस्ट्रिक्ट में जितने भी यहाँ पर विलेज होगा इन सभी विलेज यहाँ पर दिखाया जा रहा है, इनमें से यहाँ से आपको अपना विलेज जो कि सेलेक्ट कर लेना है। उसके आगे आपसे पिन कोड नंबर पूछा जा रहा है तो इन केस यहाँ पर आपको अपना एरिया का पिन कोड नंबर फिलअप कर देना है। उसके बाद नीचे इंस्टॉल करके आते हैं तो यहाँ पर देख पा रहे कुछ और भी डिटेल्स, जैसे कि यहाँ पर आपको बिल्डिंग नेम यहाँ पर आपको फिलअप कर देना है। उसके बाद हाउस नंबर, स्ट्रीम या यहाँ पर जो कि पोस्ट ऑफिस, तो ये सब जो कि ऑप्शनल है, इसे फिलअप करना चाहते हैं तो फिलअप कर सकते हैं या फिर नेक्स्ट पर आपको क्लिक करना है। इसके आगे यहाँ पर जो कि जिनका भी जन्म प्रमाण पत्र बनाना है उनका आधार कार्ड नंबर यहाँ पर आपको फिलअप करना है और नीचे में यहाँ पर जो कि नेशनलिटी में इंडिया जो कि सेलेक्ट करना है। उसके बाद ये टर्म एंड कंडीशन दिया गया, इसको एक्सेप्ट करना है और नेक्स्ट पर आपको क्लिक करना है। इसके आगे यहाँ पर जो कि मोबाइल नंबर के द्वारा वेरिफिकेशन कंप्लीट कर लीजिएगा। तो यहाँ से आपको अपना एक टेन डिजिट का मोबाइल नंबर फिलअप कर देना है और सेंड ओटीपी पर आपको क्लिक करना है। तो आपके मोबाइल नंबर पर ओटीपी सेंड किया गया है, ओटीपी को यहाँ पर आपको फिलअप करना है और वेरीफाई पर आपको क्लिक करना है। आपका मोबाइल नंबर का वेरिफिकेशन कंप्लीट हो चुका है। उसके आगे नेक्स्ट पर आपको क्लिक करना है। तो यहाँ पर देख पा रहे हैं आपको एक ईमेल आईडी पूछा जा रहा है, तीन केस यहाँ पर आपको अपना एक ईमेल आईडी फिलअप कर देना है या फिर ईमेल आईडी ऐड नहीं करना चाहते हैं तो स्किप रजिस्ट्रेशन का ऑप्शन है, इस पर आपको क्लिक करके यहाँ से इजीली जो कि रजिस्ट्रेशन कंप्लीट कर लीजिएगा। तो यहाँ पर देख पा रहे हैं हम लोग का ऊपर में रजिस्ट्रेशन जो कि सक्सेसफुली कंप्लीट हो गया है। अब आपको यहाँ पर जो कि लॉगिन करना है। इसके लिए यहाँ पर जिस नंबर से आप रजिस्ट्रेशन कंप्लीट किए हैं वही नंबर यहाँ पर आपको फिलअप करना है और नीचे में ये कैप्चा कोड दिया गया है, इस कैप्चा कोड को ऐड करके यहाँ पर आपको टाइप करना है और लॉगिन पर आपको क्लिक करना है। लॉगिन करते ही यहाँ पर आपके मोबाइल नंबर पर ओटीपी सेंड किया गया है, ओटीपी को यहाँ पर आपको फिलअप करना है और लॉगिन पर आपको क्लिक करना है। आप यहाँ पर जो कि इजीली यहाँ पर लॉगिन हो गए हैं। अब आपको यहाँ पर जो कि जन्म प्रमाण पत्र बनाने के लिए यहाँ पर देख पा रहे ऊपर में बर्थ का ऑप्शन दिखाया जा रहा है, इस पर आपको क्लिक करना है। और यहाँ पर जो कि नया birth certificate बनाने के लिए आपको रिपोर्ट बर्थ का ऑप्शन दिखाया जा रहा है, इस पर आपको क्लिक करना है। यहाँ पर जो कि एक birth certificate बनाने के लिए आपको रजिस्ट्रेशन कंप्लीट हो जाने के बाद इजीली फॉर्म को आपको फिलअप करना है। सबसे पहले तो यहाँ पर देख पा रहे हैं आपको स्टेट यहाँ से सेलेक्ट करने के लिए ऑप्शन आ रहा है, तीन केस यहाँ से आपको अपना स्टेट जो कि सेलेक्ट करना है। इसके नीचे यहाँ पर जो कि देख पा रहे आपका प्राइमरी लैंग्वेज और यहाँ पर सेकेंडरी लैंग्वेज दिखाया जा रहा है, साथ ही यहाँ पर रिपोर्टिंग का तिथि दिखाया जा रहा है, तीन में से वहीं सेम रहने देना है। यहाँ से जो कि जन्म का तिथि यहाँ से आपको फिलअप कर देना है। इसके आगे आपको वही डेट ऑफ बर्थ को दोबारा से आपको कंफर्म कर लेना है और यहाँ पर आपको जो कि टाइमिंग यहाँ से जन्म का यहाँ से सेलेक्ट कर लेना है और उसके बाद जेंडर यहाँ से आपको सेलेक्ट कर लेना है। आप अपना मेल फीमेल यहाँ से सेलेक्ट करेंगे। उसके बाद यहाँ पर देख पा रहे यहाँ पर आधार कार्ड नंबर आपसे पूछा जाए तो इनकेस यहाँ पर आधार सेलेक्ट करेंगे और यहाँ पर आपको अपना जिसका यहाँ पर जो कि birth certificate बन रहा है उनका आधार कार्ड नंबर यहाँ पर टाइप करेंगे। इसके आगे यहाँ पर जो कि देख पा रहे हैं आपसे पूछा जा रहा है कि बच्चे का नेम यहाँ पर जो कि पहले से रखा गया है तो इसको यहाँ पर जो कि टिक नहीं करना है। यहाँ पर इन केस यहाँ पर बच्चा का फर्स्ट नेम, मिडिल नेम और लास्ट नेम यहाँ पर टाइप करेंगे। जैसे कि फर्स्ट नेम आप टाइप करके स्पेस जैसे ही टिप टिपिएगा तो यहाँ पर नीचे में भी वही सेम नेम आपको हिंदी में टाइप हो जाएगा। उसके बाद ऊपर में भी यहाँ पर आपको अपना से लास्ट नेम यहाँ पर आपको टाइप कर देना है। तो नीचे में वाले कॉलम में ऑटोमेटिक ही फिलअप हो जाएगा। बच्चे के नाम की पुष्टि दोबारा से यहाँ से आपको नाम जो कि फर्स्ट नेम और यहाँ पर लास्ट नेम टाइप कर देना है। इसके नीचे यहाँ पर कुछ और भी डिटेल्स जैसे कि देख पा रहे हैं आपको फादर्स का डिटेल्स ऐड करना है। इसके लिए यहाँ पर फादर का फर्स्ट नेम, मिडिल नेम और लास्ट नेम यहाँ पर आपको टाइप करना है। तो नीचे में ऑटोमेटिक ही आपको यहाँ पर टाइप हो जाएगा। उसके बाद फादर्स का मोबाइल नंबर, ईमेल आईडी आप फिलअप करना चाहते हैं तो फिलअप कर सकते हैं या फिर ब्लैंक छोड़ देंगे। उसके बाद यहाँ पर फादर्स का यहाँ पर आधार कार्ड नंबर टाइप करेंगे। उसी प्रकार से नीचे में भी और भी कुछ डिटेल्स जैसे कि मदर्स का first name, middle name, last name type करना है। तो नीचे में ऑटोमेटिक ही हिंदी में यहाँ पर टाइप हो जाएगा। उसी प्रकार से मोबाइल नंबर यहाँ पर मदर्स का टाइप करेंगे और इसके बाद आधार कार्ड नंबर यहाँ पर टाइप कर देंगे। उसके बाद यहाँ पर जो कि नीचे आ रहे हैं तो कुछ और भी डिटेल्स जैसे कि देख पा रहे, सबसे पहले तो यहाँ से आपको स्टेट पूछा जा रहा है, तो इनकेस यहाँ से आपको अपना स्टेट यहाँ से सेलेक्ट करेंगे। उसके बाद यहाँ से आपको डिस्ट्रिक्ट पूछा जा रहा है तो इनकेस यहाँ से आपको अपना डिस्ट्रिक्ट यहाँ से सेलेक्ट करेंगे। उसके बाद सब डिस्ट्रिक्ट आपसे पूछा जा रहा है तो यहाँ से सेलेक्ट करेंगे। उसके बाद यहाँ से आप विलेज से बिलोंग करते होंगे या टाउन से, तो यहाँ से आपको विलेज या टाउन यहाँ से इनमें से सेलेक्ट करेंगे। तो आपके यहाँ पर ब्लॉक में जितने भी यहाँ पर विलेज होगा वो सभी विलेज यहाँ पर दिखाया जा रहा है। तो इनमें से यहाँ पर आपको अपना गांव का नेम यहाँ से सेलेक्ट करेंगे। उसके बाद यहाँ से आपको अपना एरिया का पिन कोड नंबर टाइप कर देना है। उसके बाद यहाँ पर जो कि देख पा रहे हैं नीचे में आपको यहाँ पर बिल्डिंग नेम या हाउस नेम आपसे पूछा जा रहा है, तो इनकेस यहाँ पर आपको अपना building name, house name, stream name और यहाँ पर नीचे में पोस्ट ऑफिस का नेम आपसे पूछा जा रहा है, तो इनके सभी डिटेल्स यहाँ पर फिलअप करते हैं तो नीचे में ऑटोमेटिक ही हिंदी में टाइप हो जाएगा। इसके नीचे यहाँ पर माता पिता का स्थायी पता पूछा जा रहा है कि जो वही है जो बच्चे का जन्म के समय था, तो वहाँ पर आपको यस यहाँ पर सेलेक्ट करेंगे। उसके बाद यहाँ पर जो कि देख पा रहे नीचे में यहाँ पर बच्चा का जन्म जो कि घर पर हुआ है या फिर अन्य स्थान पर, तो यहाँ से सेलेक्ट करेंगे। उसके बाद नीचे में यहाँ पर जो कि देख पा रहे हैं आपसे पूछा जा रहा है जन्म का स्थान तथा बच्चे के जन्म के समय माता पिता के स्थान सेम था, तो यहाँ पर आपको टिक करना है। तो आपका नीचे में डिटेल्स ऑटोमेटिक ही फिलअप हो जाएगा। इसके नीचे यहाँ पर देख पा रहे हैं आपको पंजीकरण इकाई, तो यहाँ से आपको जो कि पंजीकरण इकाई दिखाया जाएगा तो यहाँ से सेलेक्ट कर लेना है। उसके बाद यहाँ पर नीचे में देख पा रहे सेव ए ड्राफ्ट का ऑप्शन दिखाया जा रहा है, इस पर आपको क्लिक करना है। तो आपका यहाँ पर जो कि ड्राफ्ट जो कि सेव हो जाएगा, नेक्स्ट पर आपको क्लिक करना है। इसके आगे कुछ और भी डिटेल्स जैसे कि यहाँ पर देख पा रहे हैं कि बच्चे के जन्म के समय माता पिता का पता कॉपी, तो यहाँ पर सेम होगा तो यहाँ पर आपको टिक कीजिएगा तो ऑटोमेटिक ही यहाँ पर जो कि फिलअप हो जाएगा। नीचे में यहाँ पर जो कि पिताजी का सूचिका यहाँ पर सेलेक्ट करना है, जैसे कि यहाँ से आपको जो कि धर्म सेलेक्ट करेंगे, हिंदू मुस्लिम यहाँ से सेलेक्ट करेंगे। उसके बाद यहाँ पर एजुकेशन यहाँ से सेलेक्ट करेंगे कि कितना तक यहाँ पर पढ़े लिखे हैं, यहाँ से आपको जो कि एजुकेशन सेलेक्ट करेंगे। उसके बाद यहाँ से व्यवसाय यहाँ से सेलेक्ट करेंगे कि पिताजी क्या करते हैं। उसी प्रकार से माता का यहाँ पर जो कि धर्म जो कि सेलेक्ट करेंगे। उसके बाद यहाँ से जो कि माता का एजुकेशन यहाँ से सेलेक्ट करेंगे। उसके बाद यहाँ से जो कि माता का व्यवसाय यहाँ से सेलेक्ट करेंगे। उसके बाद नीचे इंस्टॉल करके आना है और कुछ और भी डिटेल्स यहाँ से जो कि फिलअप करना है। जैसे कि फर्स्ट में देख पा रहे हैं आपको यहाँ पर जो कि मैरिड के समय एज कितना था वो यहाँ से जो कि सेलेक्ट करेंगे। उसके बाद यहाँ से जो कि देख पा रहे मदर्स का यहाँ पर जो कि बच्चे के जन्म के समय कितना एज था वो यहाँ से जो कि सेलेक्ट करेंगे। उसके बाद यहाँ से जो कि देख पा रहे चाइल्ड ऑफ बच्चा, तो यहाँ से आपको कितना बच्चा है वहाँ से सेलेक्ट करेंगे। उस नीचे वाले कॉलम में देख पा रहे आपको type of attention at delivery, तो यहाँ से आपको सेलेक्ट करना है कि डिलीवरी के समय कौन साथ में था, यहाँ से सेलेक्ट करेंगे। उसके बाद यहाँ पर जो कि मेथड ऑफ डिलीवरी यहाँ से नॉर्मल जो कि सेलेक्ट करेंगे। बच्चे का यहाँ से जो कि यहाँ पर वजन सेलेक्ट करेंगे। उसके बाद यहाँ से कितना वीक का था यहाँ से वीक जो कि सेलेक्ट करेंगे। और नीचे इंस्टॉल करके आते हैं कुछ यहाँ पर जो कि देख पा रहे एड्रेस प्रूफ में यहाँ पर कुछ डिटेल्स यहाँ पर अपलोड करना है। इसके लिए यहाँ से डॉक्यूमेंट टाइप में यहाँ से जो कि आधार कार्ड या कोई भी डॉक्यूमेंट यहाँ से सेलेक्ट कर सकते हैं। जैसे कि देख पा रहे हैं कि आधार कार्ड सेलेक्ट कीजिएगा तो यहाँ से जो कि अपलोड पर क्लिक करके यहाँ पर आधार कार्ड आपको अपना अपलोड करना पड़ेगा। यहाँ पर जो कि आपका यहाँ पर आधार कार्ड ऑटोमेटिक ही अपलोड हो जाएगा। नीचे इंस्टॉल करके आना है तो इसी प्रकार से यहाँ पर कुछ और भी टेस्ट जैसे कि यहाँ पर ऑर्डर में यहाँ पर जो कि आपको अपडेट यहाँ से जो कि आपको अपना नियरेस्ट जो कि कोर्ट में जाकर वहाँ से कोई भी वकील से लेकर यहाँ पर आपको birth certificate के लिए एक यहाँ पर जो कि अपडेट कराना पड़ता है। जैसे कि यहाँ पर जो कि कोई भी वकील आपको पकड़िएगा तो यहाँ पर सौ डेढ़ सौ रुपया में आपको अपडेट कर देगा, अपडेट करके दे देगा। तो इसको यहाँ पर जो कि स्कैन करके यहाँ से अपलोड करना होगा। यहाँ पर देख पा रहे साइन इन भी हो गया हमारा, यहाँ पर जो कि अपलोड हो गया। इसके नीचे यहाँ पर देख पा रहे एडिशनल डॉक्यूमेंट इन्फॉर्मेशन में कुछ और भी डिटेल्स, जैसे कि यहाँ पर आप पैन कार्ड भी यहाँ पर अपलोड कर सकते हैं या फिर अदर कोई भी यहाँ से डॉक्यूमेंट जो कि अपलोड कर सकते हैं। जैसे कि हम पैन कार्ड यहाँ पर होगा तो पैन कार्ड सेलेक्ट करेंगे और यहाँ से आपको अपना पैन कार्ड का डिटेल्स यहाँ से अपलोड कर देना है। ऑटोमेटिक ही यहाँ पर जो कि देख पा रहे साइनिंग का ऑप्शन हो जाएगा और यहाँ पर जो कि ऑटोमेटिक ही अपलोड हो जाएगा। अब आपको यहाँ पर जो नीचे में देख पा रहे सेव एज ड्राफ्ट का ऑप्शन है, इस पर आपको क्लिक करना है। यहाँ पर जो कि ड्राफ्ट सेव हो गया है, नेक्स्ट पर आपको क्लिक करना है। तो यहाँ पर जो कि देख पा रहे आपको लीगल इन्फॉर्मेशन में सभी डिटेल्स जैसे कि दिखाया जा रहा है, नीचे इंस्टॉल करके आना है और यहाँ से सभी डिटेल्स को एक बार देख लेना है कि सही है या नहीं। सभी डिटेल्स अगर सही रहता है तो इस पर यहाँ पर जो कि नेक्स्ट का ऑप्शन है, नेक्स्ट पर आपको क्लिक करना है। तो अब आपको यहाँ पर जो कि आगे का भी इन्फॉर्मेशन यहाँ पर एक बार मिला लेना है। यहाँ पर डॉक्यूमेंट भी आपका यहाँ पर इजीली दिखाया जा रहा है, आपको एक बार चेक कर लेना है। उसके बाद यहाँ पर जो कि देख पा रहे हैं आपका यहाँ पर जो कि सर्टिफिकेट का टाइप यहाँ से पूछा जा रहा है कि आप हिंदी में चाहते हैं या इंग्लिश में या बोथ दोनों में चाहते हैं, तो यहाँ पर आपको बोथ सेलेक्ट रहने देना है। उसके बाद ये टर्म एंड कंडीशन दिया गया, इसको एक्सेप्ट करना है और उसके बाद यहाँ पर जो कि सबमिट का ऑप्शन है, सबमिट पर आपको क्लिक करना है। तो आपका यहाँ पर जो कि देख पा रहे हैं आपको पेमेंट पे करना पड़ेगा दस रुपया। इसके लिए यहाँ पर जो कि देख पा रहे हैं आपको यहाँ पर जो कि आपका फॉर्म जो कि सबमिट हो गया है, पेमेंट पे कंप्लीट करना है। इसके लिए यहाँ पर नीचे में देख पा रहे हैं आपको पेमेंट पे करने के लिए ऑप्शन नहीं आ रहा है, तो यहाँ से जो कि आपको ऊपर में देख पा रहे हैं होम का ऑप्शन दिखाया जा रहा है, इस पर आपको क्लिक करना है। तो यहाँ पर देख पा रहे हैं आपको ड्राफ्ट एप्लीकेशन का ऑप्शन दिखाया जा रहा है, इस पर आपको क्लिक करना है। तो यहाँ पर आपको डिटेल्स में दिखाया जा रहा है कि आपका यहाँ पर जो कि पेमेंट में आकर स्टेटस जो कि देख पा रहे हैं यहाँ पर जो कि सर्विस में यहाँ पर आपका जो कि अलाउ दिखाया जा रहा है और पेमेंट यहाँ पर आपका ऐड नहीं हुआ है। इसके लिए यहाँ पर जो कि एक्शन में एडिट का ऑप्शन दिखाया जा रहा है, इस पर आपको क्लिक करना है। पेमेंट स्टेटस में यहाँ पर देख पा रहे हैं आपको यहाँ पर एडिट पर क्लिक करके इजीली यहाँ से जो कि पेमेंट आपको पे करना है दस रुपया। पेमेंट पे करने के बाद आपका फॉर्म जो कि रजिस्ट्रार के पास सेंड कर दिया जाएगा और उसके बाद यहाँ पर जो कि 10 से 15 दिन के अंदर ही आपका यहाँ पर जो कि Birth certificate यहाँ पर इजीली जो कि सक्सेसफुली डाउनलोड कर सकते हैं। तो कुछ इस प्रकार से यहाँ पर इजीली आप अपने Birth certificate के लिए अप्लीकेशन यानी कि आवेदन दे सकते हैं। उम्मीद करते हैं video से आपको नॉलेज मिला होगा। चैनल पर नए होंगे तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, video को लाइक करिएगा, अपने दोस्तों के साथ भी शेयर करिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट video में नेक्स्ट टॉपिक के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, बाय बाय।